हेलो दोस्तों वेलकम बैक आज हम बात करेंगे ट्रांस्वांस मूवी के पूरे फ्रेंचाइज के बारे में इन अ क्रॉनलोजिकल ओडर क्योंकि आपने अगर ट्रांस्वांस मूवी देखी भी है तो आपको इसकी में स्टोरी अब तक नहीं पता तो देरी क्यों शुरू करत हैं लेकिन शुरू करने से पहले दू सस्क्राइब एंड सपोर्ट आओर चैनल इन ट्रांस्वांस पूरी स्टोरी स्टार्ट होती है फ्रॉम दे क्यूब आल स्पार्ग क्यूब एक सोर्स है जिससे ट्रांस्वांस क्रियेट हुए थे जो कि उनका खुद का मानना था लेकि ये पेड पौदर वाली सीट नहीं थी, ये सीट थी टेराफॉर्मिंग सीट जो कि और्वनगमेटर को ट्रांसवांस में कन्वेट करती है है ट्रांस्वामर्स बिसिकली मशीन से है इसलिए उने जिन्दा रहने के लिए एनर्जी आन के जर्वत है एनर्जी आन क्रेंट करन लेकिन एक इनमें से प्राइम था जिसका नाम था The Fallen, वो यह रूल को तोड़ कर अर्थ पर आ जाता है और एजिप्ट में एक स्टार हार्वेस्ट को एक्टिवेट कर देता है, Fallen को रोकने के लिए बाकी प्राइम से अर्थ पर आते हैं और Fallen को ट्रांस्फॉर्मस जेल में कैद कर देते हैं अब बाकी प्राइम्स खुद को सेक्रिफाइस करके स्टार हार्वेस्टर की की The Matrix of Leadership को प्रोटेक्ट करते हैं, खुद को पिगला कर, हजार साल बीच जाते हैं और Sibertron पर अब इस कीविलवार्ट छीड़ चीड़ चूकी थी, जिनका नाम था ओटवर्ड और दीसेप्तिकॉंस ऑटवर्ड लिटर था ओप्टिमस प्राइम् और डीसेप्तिकॉंस का लिडर था मेगाटर जो की Fallen कायपरेंटिस था, वार में आटोवर्ट्स हार जाते हैं इसलिए सेंटिनल प्राइम जो की आप्टिमस का मेंटोर था वो साइबर्ट्रोन प्लैनेट से अर्थ नाम की सिप में एक हाईड एडवांस टेकनलोजी लेकर एसकेप करता है लेकिन डिसेप्टिकॉन सिप पर एटेक करते हैं और सिप टुकडों में बढ़ जाती है इसके बाद सेंटिनल प्राइम और उसकी टेकनलोजी के साथ क्या हुआ हम आगे जानेंगे 10,000 BC के दोरान दक क्यूब आल स्पार्क अर्थ पर गिरती है जिसके पीछे डिसेप्टिकॉन्स का लीडर मेगाट्रोन भी अर्थ पर आ जाता है लेकिन वो आर्टिकोशन में क्रैस लैंडिंग कर जाता है जहां पर यह अब 12,000 सालों तक जमा रहने वाला था अब हम 484 AD के वक्त में आगे बढ़ते हैं जहां पर किंग आर्थर और उसके राउंड टेबल लड़ाई कर रहे थी अपने एनिमी सेक्सोंस के खिलाफ दरसलिए लोग लड़ाई करके थोड़ा वक्त बना रहे थे अपने जादूगर मरलिन के लिए जो की एक ऐसी वेपन की तलास में गया था जिससे ये लोग वार को जीत पाएंगे ये वेपन एक स्टाफ थी जो की कुंटिसन नाम के एक साइबेटरॉन की गॉड़ेस का था जिसे उसी की एक नाइट ने बहुत पहले चुरा लिया था ताकि वो अर्थ को डेस्ट्रॉय ना कर सके मरलीन स्टाफ की मदद से आर्थर उसके नेट्स को पावर दे देता है जिससे ये लोग वार को जीज जाते हैं Merlin के स्टाफ की यूज करने पर Merlin की DNA स्टाफ में एंकोडेड हो जाती है इसलिए बस Merlin की बलड लाइन या यू कहें कि Merlin की वन्षज में से ही कोई होगा जो की स्टाफ को फ्यूचर में यूज कर पाएगा अब बाकी दुनिया को Transformers और स्टाफ की पावर के बारे में कुछ पता ना चले इसलिए राउंटेबल की सारे योदा सपत करते हैं राउंटेबल की सारे नैट्स दा ओर्डर व विटिकन्स फॉर्म करते हैं और इस ओर्डर के वनसच को हम पूरे हिस्ट्री के दौरान देख पाते हैं जैसे कि माइकल एंजिलो, डाविंशी, सेक्सपेर, स् कर रहा था, खोद के दौरान ये बर्फ के अंदर गिर जाता है, जहां पर उसे मेगाट्रोन जमावा मिलता है, यहां पर कैप्टेन गलती से मेगाट्रोन की नैविगेशन सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है, जिससे होता यह है कि उसकी लोकिशन चस्मों पर जाती थी, साथ साल बाद बर्फ में जमें मेगाट्रोन को सेक्टर सेवन वाले होडेम के अंदर चिपा देते हैं दो क्यूब ऑल्स पाक के साथ, वल्ड वर टू के दौरान बंबल भी जोकि ऑटवर्स का स्काउट था, एलेट फोसेस की मदित करता है वार को जीतने में टेकनोलजी के साथ, और सकेप करते हुए सकेप में खो जाता है उसके बारे में, साल 1916 में सेंटिनर्र प्राइम फाइनली मून में क्रेश लैंडिंग करता है, और इस क्रेश लैंडिंग के बारे में युएस को पता चल जाती है, लेकिन अब तक इंसानों के पास स्पेस मे जाने की टेकनोलोजी नहीं थी, USA पूरे आठ साल लगा देती है और पहली बार इंसान चान पर पैर रखता है विद अहलप आप अपलो 11, मून पर इन्ही दा आख शिप मिलती है जिसके अंदर सेंटिनल प्राइम इन्हे डॉमिन स्टेट में मिल जाता है USA के बाद रशिया भी मून पर पहुंच जाती है और यह लोग दा आख शिप की एक फ्विलसल को अपने साथ अर्थ पर ले जाते है रशिया इस फ्विलसल पर बहुत सारे टेस्ट करती है जिसका रिजलिट एक डिजस्टर का रूप ले लेती है जिसे रशिया एक नुकले पावर प्रेंट मेल्डाउन का कवर अप दीती है 2003 में नासा का रोवर माज से एक छोटा से वीडियो ट्रांस्मिट करता है और स्टार स्क्रेंट जो कि मेगटरन का सेकेंड इंड कमांड था चार साल बार डिसेप्टिकॉन्स फाइनली अपनी चाल चलते हैं बाइ अटेकिंग अमेरिकन इंटलिजेंस सिस्टम ताकि उन्हें उनकी लीडर मेगटरन की लोकेशन पता चली अमेरिकन इंटलिजेंस ये पता चल जाता है कि Megatron की location की coordinates Captain Whitwicky की चस्मे में imprinted थी ये चस्मा present में Sam के पास था जो कि Captain Whitwicky का पर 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 पोता था Sam इस दोराने एक पुरानी सी कार खरी लेता है जो कि दरसल Bumble भी ही था एक कार के form में Decepticon Sam का पता लगा लेते हैं लेकिन Bumble भी Sam को इनसे protect करता है और Optimus Prime भी बागे Autobots के साथ fight को join करता है यहाँ पर Sector 7 पहुँच जाते है और Sam को Bumble भी के साथ arrest करके hover dam ले जाते हैं जहाँ पर Sector 7 ने Megatron और The Cube Allspark को रखावा था Decepticon सिंद का पीछा करते हुए facility में पहुँच कर पूरी system को hack कर देते हैं जिससे होता यह है कि Megatron अपनी cryo slip से जाग जाता है Decepticons और Autobots की लड़ाई फिर शुरू हो जाती है और Sam Cube की मदल से Megatron को मार गिराता है US Government इस हथ से कबाद Sector 7 को बंद करवा देती है एंड Megatron के बचे हुए रेकेज को समंदर के गहरावियों में डिस्पोस कर देती है Autobots का लीडर Optimus Prime यहाँ पर स्पेस में एक message ट्रांस्मेट करता है बागे Autobots को जो की चिपे हुए थे स्पेस में और इस वार में सामिल होने के लिए Now story continues और साल है 2009 का कमेंट और Autobots नेस्ट नाम की एक secret agency बनाते हैं जिनका काम था अर्थ में छिपे हुए Decepticons को मार गिराना संगाई के mission के दोरान जब यह लोग एक Decepticon को destroy करते हैं उनसे कहता है कि Fallen is back जी हाँ Decepticons के leader Fallen अपने cat से बाहर आकर सीधर अर्थ पर पहुँच जाता है Sam एदर अपने life से खुशता है और उसे एक दिन दो क्यूब Allspark की एक piece मिलती है जो उसे एंसे साइबर्टोन ये knowledge शो करती है जिस हो हैंडल नहीं कर पाता है और पागलो जैसी हरकत करने लगता है Government agency नेस के पास भी क्यूब की एक piece थी जिसे Decepticon शुरा कर Megatron को दुबारा जिन्दा कर देते हैं Fallen Megatron को अब command करता है कि Optimus Prime को मार दे Megatron इस काम में लगभग कामयाब भी हो जाता है Optimus की मौत के बाल Sam अपनी girlfriend और agent Simon के साथ मिलकर Jetfire नाम के एक Decepticon से मिलने जाता है Jetfire Autobots और Decepticon के इस लड़ाई से उपचुका था एंड Jetfire इन सब को Egypt में टेलिपूर्ट करता है जहांपर वो इनसे information share करता है कि The Fallen Matrix of Leadership की तलास में है जो कि Star Harvester Machine का की था Sam को Matrix of Leadership मिल जाती है लेकिन Fallen बागे Decepticon के साथ आकर उसे मार डालता है मरने के बाद Sam Cyber Turn In After Life में पहुंच जाता है जहांपर Primes उससे कहते हैं कि Matrix of Leadership हमेशा से उसके अंदर ही था और इसी के साथ Sam फिर से जिन्दा हो जाता है जिसके मदल से Optimus Prime को जिन्दा कर देता है इस Franchise में कोई मरता क्यों नहीं Optimus Prime आफ फाइनली जिन्दा होकर Fallen को मार डालता है दो साल बाद ने इसको information मिलती है about the fuel cell जो कि Russia ने moon landing के दोरांदा आग से चुराई थी Autobots को चांद पर जाकर Sentinel Prime को Earth पर उसके technology के साथ वापस लाते है जो किस वार को एक नया रुख दे सकता है यह technology थी the space bridge एक ऐसी device जो किसे भी matter को space और time के आर पार कर सकती थी लेकिन यहां आती है एक twist Sentinel Prime आप Decepticons का side ले लेता है ताकि उस Cybertron को Earth पर rebuild कर सके जिससे होगा यह कि Earth इंसानों के रहने लाइक बिल्कुल भी नहीं रहेगा और हम सब मारे जाएंगे Optimus Prime इसके खिलाफ आवाज उटाता है और कहता है कि Earth इस और होम डाउं Sentinel Prime गर्मिंट को जासा देता है कि Autobots evil थे और यह लोग Earth की research इसको कतम करने में लगे थे Optimus Prime को यहाँ पर मार देता है और स्पेस ब्रीज मेशिन को डेस्ट्रोय कर देता है इसमें हमें दुनिया का न्या रखवाला केड मिलता है केड के इंवेंटर श्लाइश जंकर श्लाइश टैड श्लाइश एंट्रपेनर था लेकिन वो खुद के लिए एक पुरानी खटारा ट्रक करीता है और बूम उसे पता चल जाता है कि एक transformer है जो की सच भी था क्योंकि यह truck Optimus Prime था जो की symmetry नाम के एक CIEC के transformer हंटिंग एजिंसी से बच रहा था जिसका head Harold था Harold इस operation के लिए sabatronian bounty hunter lockdown से deal करता है एंड वो अर्थ पर बचे वे से भी ट्रांसफोर के खात्मा में लगे रहता है कुछ सालों बाद symmetry को Optimus Prime के Kate से फार्म पर होने की intel मिलती है जिससे Optimus और Kate बाल बाल बचते हैं फिर Autobots रिग्रूब होते हैं जहां पर Kate और बागी Autobots को यह पता चलता है कि KSI नाम की एक agency है जो की transformers की wreckage को चुरा कर उसकी मदल से artificial transformers create कर रही थी Galvatron नाम की एक artificial transformers इन लोगा ने अल्रेडी बना ली थी जिसमें Megatron की DNA थी Kate और Autobots इन से escape करते हैं लेकिन Galvatron और बाग की Decepticons इनके पीछे पर जाते हैं Eventually Lockdown भी यहां पर आ जाता है और Optimus Prime को पकड़ लेता है Optimus से कहता है कि The Creators ने उसे अपने पास वापस बुला है Optimus का पकड़ने के लिए Attinger ने Lockdown की मदद की थी इसलिए Lockdown उसे Creators की एक seed देता है जिसे Attinger KSI की कुछ Shares की रिटन में KSI की Head Joshua Joyce को Base देता है Joshua and seed को Desert में Activate करने वाला था जिससे धेर सार Transformers मिलता और इससे यह Artificial Transformers क्रेट करता Lockdown अपने Ship में Optimus Prime को बंदी बनाए हुआ था जहां पर केड़ आगर उसे वहां से छोड़ा लेता है वो लोग एक Escape Ship की मदद से बाके Autobots के साधरी ग्रूप करते है and KSI के Headquarter में Kalvertron अप पूरी तरसे Megatron का रूप ले लेता है क्योंकि उसमें Megatron का DNA यूस किया गया था उसे Create करने के लिए Megatron भी अब Seed की पीछे लग जाता है ताकि वो अपनी खुद की Transformers की आर्मी बना सके लेकिन जो स्वा सीड को लेकर Hong Kong escape करता है जहाँ पर Autobots और Decepticons की as usual लड़ाई हो जाती है अब हेल्प की तलास में Optimus Dinobots के पास जाता है जो की Novel Cybertronian Warriors थे Optimus इन में से एक Dinobot को Ride करता है और मिलकर ये लोग Decepticons को हरा देते हैं Optimus वर के बाद Earth को छोड़ कर The Creators की तलास में Space में निकल पड़ता है लेकिन उसे पूरे तीन सालों बाद बस एक ही Creators मिलती है जिसका नाम था Quintessa Quintessa उससे कहती है कि जिस Earth को सालों से प्रटेक्ट कर रहा था वो Earth दरसल एक बहुत बड़ा Transformers है जिसका नाम था Unicron जिसमें इतनी एनरजी थी कि वो Sabatron प्लैनेट को दुबारा जिन्दा कर सकता है Quintessa Optimus को brainwash करके order देती है कि वो Earth में वापस जाकर स्टैप को अपनी साथ वापस लाए ताकि वो Unicron को एक्टिवेट कर सके जब Optimus Earth छोड के Creators की तलास में गया था केड और बाके order वर्ट चिप चिप कर अपने दीन काट रहे थे इसी दौरान उसे crash sabatronian ship मिल जाती है जहांबर उसे Quintessa का एक knight अदमरी हालत में मिलता है मने से पहले knight केड को एक talisman देता है जिसमें उसे sir Edmund Burton के बारे में पता चलता है जो order of the wheat vicans के एक descendant था और फिर हम Vivian family नाम के एक history professor को देखते हैं याद है किस तरह से order of the wheat vicans Merlin के वनसच को protect करने की सपतली थी Vivian को पता चलता है कि वो Merlin के वनसच की आगरिवारिस है और जो Quintessa की staff को use करके सबको बचा सकती थी लेकिन इनके पास staff ज़्यादा देर तक रहने वाला था नहीं Quintessa और Optimus Prime जो कि अब Nemesis बन चुका था Earth पर travel करके staff को वापस ले देते हैं Quintessa staff की मंदद से Earth को याग यू कहें कि Unicron को activate कर देती है अग Nemesis को रोकने के लिए Bumble भी आता है और इन दोनों में लड़ाई हो जाती है Bumble भी fight को हार रहा होता है लेकिन यहाँ पर उसकी original voice आ जाती है जिससे सुनकर Nemesis वापस से Optimus Prime बन जाता है Cybertron के Knights Optimus की इस गर्दारी पर उसे मान नहीं वाले थे लेकिन केड यहाँ पर उसे protect करने के लिए तालिसमान के साथ fight में एंटर करता है जो की Excalibur नाम के एक legendary sword में convert हो जाती है और यह केड था जो की the last night बन जाता है Autobots और humans मिलकर Quintessa के staff को चुरा कर उसे मान डालते हैं लेकिन क्योंकि इस franchise में कोई सांती से मर भी नहीं सकता तोड़ी देर बार desert में Quintessa वापस आ जाती है जहांपर वो unicorn से related कुछ dangerous बात बताती है और में Optimus फिर से एक बार space में बागे Autobots को message transmit करता है कि Earth ही हमारा घर है और इसी के साथ Transformers की timeline is explained तो explanation आपको कैसी लगी मज़ी comments में जरूर बता है वीडियो को like करना ना भूले और चैनल को subscribe करना तो बनता है तो तक तक के लिए thank you and bye